साथवी प्रग्य ठाकू के शहीद हेमंत करकरे पर दिये गए विवादास्पत बयान का समर्थन करते हुए करकरे आतंकी की गोली से मरे इसलिए वो शहीद है प्रन्तु सरकार कॉंग्रेस ने वर्दी का मिस्यूज करके अपनी कौंसी पी रेसी को सिद्ध करने के लिए साथवी पर अत्याचार करवाए इसलिए जहां बलिदान का सम्मान है प्रन्तु उसके अत्याचार को भी अंकित करना ये जरूरी है इसलिए मैंने इसको किया था देश के इतिहास में पहली बार एक सिटिंग जजज के खिलाब फाई आर दर्ज होगी एक निजी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन से जुड़े केस में सुनवाई के दौरान इलाबाद हाई कोड के जस्टिस एसन शुकला पर मेडिकल कॉलेज का पक्ष लेने का रोप CBI ने जस्टिस एसन शुकला पर केस दर्ज करने के लिए देश के मुख्यन आधीश्ट से इजाज़त मांगी और CGI रंजन गोगोई ने FIR दर्ज करने की इजाज़त दे दिये जिसके बाद पहली बार किसी सिटिंग जज़ पर FIR का रास्ता साफ हो गया माना जा रहा है कि बरफटा चार के इस मामले में जस्टिस एसन शुकला की गिरफटारी भी हो सकती 2017 के इस मामले में CBI पहले से जस्टिस एसन शुकला के खलाप जाज कर रही है जिसके लिए पिछले CGI दीपक मिस्टा से इजाज़त ली गई नियाए पालिका की ही एक कमिटी ने जन्वरी 2018 में जस्टिस एसन शुकला से नियाए कामों की सारी जिम्मेदारियां ले ली तिलंगाना में नकसली कमांडर की मौत के बाद गाउं की कुछ लोगों ने सुरक्षाबल पर हमला कर दिया तिलंगाना की भर्राचलम में नकसली मौत भेड के बाद गाउं की कुछ लोगों ने सुरक्षाबल की जवानों पर हमला कर दिया जिसमें कई जवान खायल हो गए 36 गड की बस्तर में ID की चपेट माने से CRPF का एक जवान शहीद हो गया जिसके बाद उसके पार्थिव शरीर को कैम्प तक पहुचाने के लिए नाओं का सहरा लेना पड़ा मद्रप्रदेश की नीमच में भारी बारिश की बजह से सरकारी स्कूल की छट का एक हिस्सा गिर गया जिसमें चार बच्चे खायल हो गए बिहार के दरभंगा में आई बार के बीच कुछ लड़के खत्रे की निशान की उपर भैती नदी पर बने रेलवेपुल पर खड़े होकर सेलफी लेते नजर आए उरी में पाकिस्तान की तरफ से हो रही फाइरिंग का जवाब देते हुई भारती जवानों ने पाकिस्तान की पोस्ट को निशाना बनाया मद्रप्रदेश की गुना में प्रिशासन ने चापे मारी कर जरीले रंगों से नकली मसाला बनाने वाली फाक्टियों का परदाफाश किया रूस के साइबेरिया में एक बार फिर भारी बारिश की वज़े से बाड़ आ गई पानों की केवल छटे ही नजर आई न तो सड़कें दिखी और नहीं लोगों के खेद या वहां के मैदान नजर आए हर जगा पानी ही पानी भर गया आलात ऐसे हो गए कि बचाव दल को नाओं की मदद लेनी पड़ी एक इलाके में नदी का किनारा कटने से पानी रहाइशी इलाकों में गुस्ता दिखा बिजली का एक खंबा तो पानी के तेज बहाव में गिर पड़ा एक महीने में दूसरी बार बार आने के बाद वहां के राष्टपती व्लादिमेर पुतिन ने बार पीड़ितों से मुलकात की और उन्हें हर तरह की मदद का भरोसा दिये बार पीड़ितों के लिए खाने पीने की चीज़ें और दूसरा सामान हेलिकॉप्टर से पहुँचाये गया पटना में कुड़े के एक धेर में अच्छानक आग लगने से हरकंप मच गया याग सबसे ज़ादा भीरभार बाले दाक बंगला चुरहाई के पास लगी जहां कूड़े का एक बड़ा धेर भीशड आग की चपेट में आ गया और तेजी से जलने लगा आग की लप्टे दूर से ही नजर आ रही थी और उससे उटने वाले धुएं की बज़ह से वहां का आसमान काला नजर आने लगा इस आग की खबर तुरंत दमकल विभाग को दी गई क्योंकि जिस जगा आग लगी थी उसके आसपास कई दुकाने थी जिन में आग की फैलने का टड़ था मौकि पर पहुँचते ही दमकल विभाग की लोग आग को बुझाने में जुट गए और पानी की तेज धारा से कुची बेर में आग को बुझा दिया आग बुचते ही आसपास के लोगों ने राहत की सांस ली कंगना ननोत और राजकुमार राओ की फिल्म जेज्मेंटल है क्या